नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। टीईटी शिक्षकों को इंडेक्स थ्री के दायरे से बाहर करने की उठी मांग। सूबे के प्रारंभिक शिक्षकों की December की सैलरी हुई जारी। सूबे के सभी मेडिकल कॉलेज बनेंगे Kovid Dedicated अस्पताल। Corona रिपोर्ट के नाम पर ठगी करने का मामला आया सामने। Bihar में लाल ईंट पर फिलहाल नहीं लगेगी रोक। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सूबे के प्रारंभिक शिक्षकों की December की सैलरी हुई जारी। Bihar के प्रारंभिक शिक्षकों के अकाउंट में जल्द ही December महीने का वेतन आने वाला है। इसके तहत बीते दिन ही शिक्षा विभाग ने राज्य की पहली से आठवीं कक्षा तक में समग्र शिक्षा के तहत कार्यरत शिक्षकों के लिए December महीने के वेतन जारी किए हैं, जिसके भुगतान के लिए सभी जिलों को राशि सौंप दी गई है। बताते चले कि समग्र शिक्षा मद में सात सौ बीस करोड़ तेरह लाख पचास हजार नौ सौ अस्सी रुपए तमाम जिलों को जारी कर दिए गए हैं। ये केवल December महीने का वेतन है। आपको बताते चले कि 2021-22 में शिक्षक वेतन मद में पीएबी ने 3,604 करोड़ के खर्च की मंजूरी दी थी। इसमें से नवंबर तक सत्ताईस सौ चौवालीस करोड़ बयालीस लाख रुपए सभी जिलों को दिए जा चुके हैं। वहीं अब बाकी की राशि भी जारी कर दी गई है। Corona रिपोर्ट के नाम पर ठगी करने का मामला आया सामने। अगर आपको भी कोई ऐसा कॉल आता है जिसमें सामने वाला ये कह रहा हो कि उसकी Corona रिपोर्ट गलती से आपके मोबाइल में चली गई है और आपके पास ओटीपी मांगा जा रहा हो, तो जरा सावधान हो जाइए, क्योंकि आपके ओटीपी देने के बाद आपके बैंक से पैसे उड़ सकते हैं। दरअसल Corona महामारी के दौर में ठगी करने वाले गिरोह ने भी पैसे ऐंठने के नए नए तरीके सीख लिए हैं। ताजा मामला Bihar की राजधानी पटना से सामने आया है, जहां प्रवीण कुमार नाम के युवक के मोबाइल पर तीन दिन पहले आरटीपीसीआर की रिपोर्ट आई, जो कि देखने में बिल्कुल स्वास्थ्य विभाग जैसा था। इसके दो मिनट बाद ही एक व्यक्ति ने फोन कर कि गलती से रिपोर्ट उनके मोबाइल पर जाने की बात कह दी और एक ओटीपी नंबर बताने को कहा। हालांकि उक्त युवक जानता था कि आरटीपीसीआर के लिए ओटीपी नहीं मांगा जाता है, जिससे उस जालसाज का पर्दाफाश हो गया। बताते चले कि ऐसे कई मामले आए दिन पटना में मिल रहे हैं। ऐसे में सभी को सतर्क रहने की जरूरत है। अब किताब बांटकर Corona से जंग जीतेगा Bihar. Bihar में Corona मामलों की रोकथाम के लिए हर संभव तैयारी और प्रयास किए गए हैं। अस्पतालों से लेकर सड़कों पर पुलिस द्वारा निगरानी तक की व्यवस्था की गई है ताकि गाइडलाइन का पालन पूरी तरह से हो सके। इसी क्रम में अब किताब के जरिए Bihar सरकार Corona महामारी को खत्म करने की तैयारी में है। दरअसल Corona के प्रति सजग रखने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने एक हैंडबुक का वितरण करवाया है। उस हैंडबुक में कोविड 19 से जुड़ी सभी अहम जानकारियां दी गई है, जिसमें होम आइसोलेशन, बचाव प्रबंधन, खानपान, दवाइयां आदि की जानकारी दी गई है। साथ ही टेलीमेडिसिन सेवा और संजीवन मोबाइल ऐप के उपयोग को सही जानकारी देने के अलावा घर घर किन दवाइयों का सेवन करना है, इसकी जानकारी भी दी गई है। वहीं गंभीर बीमारी वाले लोगों को लेकर भी जरूरी सलाह मशवरा दिया गया है, जिसमें उन्हें अपना इलाज पहले की तरह करते रहने की सलाह दी गई है। इस पहल को स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने Bihar वासियों के लिए सहायक बताया है। Corona मरीज के संपर्क में आने के बाद Kovid टेस्ट कराना जरूरी नहीं। Corona की तीसरी लहर में एक बार फिर से संक्रमितों की संख्या चौगुनी रफ्तार से बढ़ रही है। हालांकि इस बार संक्रमण का असर ज्यादा प्रभावी नहीं हो रहा है। इस बीच Indian Council of Medical Research ने Kovid टेस्टिंग के लिए नई एडवाइजरी जारी की है, जिसके तहत अब सिर्फ Corona संक्रमित लोगों के संपर्क में आने पर सामने वाले व्यक्ति को टेस्ट कराने की जरूरत नहीं है। हालांकि अगर संक्रमित व्यक्ति हाई रिस्क कैटेगरी में है तो उसे जांच करानी होगी। यहां आपको हम बता दें कि किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित और बुजुर्ग व्यक्ति हाई रिस्क या जोखिम की कैटेगरी में आते हैं, इसीलिए ऐसे कैटेगरी वाले संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आने के बाद Corona की जांच जरूर कराएं। साथ ही आईसीएमआर ने उन लोगों को भी जांच की सलाह दी है जिनमें संपर्क में आने के बाद Corona के लक्षण सामने आते हैं। साथ ही साथ अब एक राज्य में दूसरे राज्य में यात्रा करने वाले व्यक्तियों को भी कोविड जांच कराने की आवश्यकता नहीं है। दोबारा जांच नहीं कराने वालों के दायरे में होम आइसोलेशन या हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने वाले लोग भी शामिल है। Bihar में रात में फैक्ट्री चलाने वाले को सस्ती दर पर मिलेगी बिजली। Bihar में उद्योग धंधे, कारखाने या फैक्ट्री चलाने लोगों के पास सस्ती दर पर बिजली लेने का शानदार मौका आ रहा है। ऐसे लोग अगर दिन की बजाय रात में अपनी फैक्ट्री का काम शुरू करते हैं तो उन्हें बिजली कंपनी की तरफ से कम पैसे में ही बिजली मुहैया हो जाएगी। आपको बता दें कि बिजली कंपनी ने टाइम ऑफ डे यानी कि टीओडी में बदलाव का प्रस्ताव Bihar विद्युत विनियामक आयोग को सौंपा है। इसके तहत मौजूदा व्यवस्था में बदलाव करते हुए कंपनी ने दिन के बदले रात में फैक्ट्री चलाने वालों को सस्ती बिजली देने का निर्णय लिया है। ये प्रस्ताव लागू हो जाने के बाद से फैक्ट्री मालिकों को सामान्य बिजली दर की तुलना में पंद्रह फीसदी कम पैसे देने होंगे। बताते चले कि आयोग की मुहर लगते ही एक अप्रैल दो हजार बाईस से यह आदेश लागू हो जाएगा। Bihar में लाल ईंट पर फिलहाल नहीं लगेगी रोक। Bihar में लाल रंग की ईंट जो सामान्य तौर पर घर बनाने के काम आती है, उन पर किसी तरह का प्रतिबंध अभी नहीं लगने वाला है। आपको बता दें, केंद्र सरकार ने प्रदूषण फैलाने से रोकने को लेकर लाल ईंट पर रोक लगा दी है, लेकिन Bihar में अभी करीब 700 फ्लाई ऐश की फैक्ट्री ही मौजूद है, जबकि लाल ईंट के 6000 भट्टे मौजूद है। ऐसे में लाल ईंट के भट्टे को चरणवार तरीके से बंद करने की योजना है। इसके तहत पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री नीरज कुमार बबलू ने बीते दिन भागलपुर में मीडिया को कहा है कि राज्य में 6000 से अधिक ईंट भट्टे चल रहे हैं, जिससे करीब दो तीन लाख लोग जुड़े हैं। ऐसे में सरकार फैक्ट्री चालकों को कई सुविधाएं देगी, जिसके तहत उन्हें मुफ्त में फ्लाई ऐश दिए जाएंगे। साथ ही बगैर लाइसेंस के भी फ्लाई ऐश की फैक्ट्री खोलने की अनुमति दी जाएगी। टीईटी शिक्षकों को इंडेक्स थ्री के दायरे से बाहर करने की उठी मांग। Bihar में टीईटी प्रारंभिक शिक्षक संघ ने नव प्रशिक्षित शिक्षकों पर से इंडेक्स थ्री की बाध्यता को हटाने की मांग की है। संघ का कहना है कि नए ट्रेंड शिक्षकों को इंडेक्स थ्री की बाध्यता में बांध देने से हजारों की संख्या में शिक्षकों को प्रतिमाह हजारों रुपए का नुकसान हो रहा है। संघ का कहना है कि सरकार टीईटी शिक्षकों की लगातार हकमारी कर रही है। अगर शिक्षा विभाग ने इंडेक्स तीन की बाध्यता की समाप्ति और स्नातक ग्रेड शिक्षकों की वरीयता सुनिश्चित नहीं करेगी तो बाध्य होकर संघ न्यायालय के शरण में जाएगा। साथ ही यूनियन ने पंद्रह प्रतिशत वेतन वृद्धि संबंधी विभागीय आदेश संख्या अठारह सौ सोलह के निर्देशों का अनुपालन सुनिश्चित कराने की मांग भी की है। कल से शुरू होगी NEET PG काउंसलिंग की प्रक्रिया। देश भर के कई मेडिकल कॉलेज में हजारों जूनियर रेजिडेंट डॉक्टर्स की हड़ताल और दो हंगामों के बाद आखिरकार अब NEET PG की काउंसलिंग प्रक्रिया कल से शुरू होने वाली है। इसे लेकर मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने स्केड्यूल जारी कर दिया है, जिसके तहत कल यानी 12 से 17 जनवरी तक दोपहर 12 बजे तक NEET PG के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। वहीं शुल्क का भुगतान 17 जनवरी 3 बजे तक कर सकते हैं। चॉइस फिलिंग और लॉकिंग 13 से 17 जनवरी तक कर सकते हैं। उम्मीदवारों का आंतरिक सत्यापन 18 से 19 जनवरी को होगा। वहीं सीट आवंटन की प्रक्रिया 20 और 21 January तक और NEET पीजी पहले राउंड का आवंटन रिजल्ट 22 जनवरी को जारी होगा। उम्मीदवार विस्तृत शेड्यूल mcc.nic.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बताते चले कि NEET पीजी प्रवेश में पहले ही आठ महीने की देरी हो चुकी है। सूबे के सभी मेडिकल कॉलेज बनेंगे Kovid Dedicated अस्पताल। Bihar में Corona संक्रमण के बढ़ते ग्राफ को देखते हुए मरीजों के लिए अस्थायी अस्पतालों की व्यवस्था भी तैयार रखने की कवायद शुरू है, ताकि किसी भी तरह के खतरे से पहले ही स्वास्थ्य विभाग तैयार रहे। इसके तहत स्वास्थ्य विभाग ने इमरजेंसी की स्थिति में राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों को डेडिकेटेड कोविड अस्पताल के तौर पर घोषित करने का फैसला किया है। इसमें सरकारी और निजी मेडिकल कॉलेज अस्पताल शामिल होंगे। हिंदुस्तान खबर में छपी खबर के मुताबिक राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों को पहले से ही Corona संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए तैयार रहने की हिदायत दी गई है और वहां ऑक्सीजन युक्त बेड सहित Corona वार्ड भी बनाए गए हैं। हालांकि बता दें कि फिलहाल मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती मरीज की संख्या कम है। मकर संक्रांति पर हरिद्वार में डुबकी नहीं लगा सकेंगे श्रद्धालु। Corona ने मकर संक्रांति के उत्सव भरे माहौल पर भी ग्रहण लगा दिया है। इस साल मकर संक्रांति पर 14 जनवरी को श्रद्धालु पवित्र हरिद्वार गंगा स्थान में स्नान नहीं कर पाएंगे। बढ़ते मामले की वजह से उत्तराखंड शासन प्रशासन ने हरिद्वार में गंगा स्नान पर बैन लगा दिया है। इसके तहत 14 जनवरी को मकर संक्रांति पर्व पर श्रद्धालुओं के हर की पैड़ी जाने पर रोक लगा दी गई है। साथ ही प्रशासन ने साफ किया है कि अगर कोई जाने का प्रयास करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। बताते चले कि यूपी, Bihar समेत अन्य राज्यों से हजारों की तादाद में श्रद्धालु साल के इस पवित्र दिन में गंगा स्नान करने को पुण्य मानते हैं। ऐसी में बड़ी संख्या में लोग वहां जाते हैं, मगर इस साल गंगा स्नान पर रोक लगा दी गई। Bihar में DM को मिला लॉकडाउन लगाने का अधिकार। सूबे Bihar में Corona के बेतहाशा मामलों के बावजूद भी नाइट कर्फ्यू, स्कूल बंदी समेत कुछ प्रतिबंध लगाए गए हैं, लेकिन अभी तक लॉकडाउन का कोई मुद्दा नहीं उठा है। आपको बताते चले कि सीएमजी की बैठक में समीक्षा हुई, जिसके बाद बढ़ते प्रकोप के बावजूद भी कोई नया प्रतिबंध लगाने से मना कर दिया गया है। लेकिन अगर किसी जिले में अधिक Corona के मामले बढ़ रहे हैं तो फिर वहां नए प्रतिबंध लगाने का अधिकार उस जिले के DM को होगा। Bihar सरकार ने इसको लेकर कहा है कि जिस जिले में संक्रमण बढ़ेगा वहां के जिलाधिकारी स्थिति को देखकर अपने स्तर से लॉकडाउन या फिर अन्य प्रतिबंध लगा सकेंगे। वहीं इसी दौरान DM, एसपी और एसएसपी को सरकार द्वारा पहले से लागू रोक को अमल में लाने के लिए विशेष अभियान चलाने को भी कहा गया है। आपको बता दें कि क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में मकर संक्रांति के दौरान गंगा स्नान पर रोक लगाने पर भी चर्चा हुई। सूत्रों के मुताबिक बढ़ते मामलों को देखते हुए ऑल्टरनेट डेज पर खोलने को लेकर भी फैसला हो सकता है। CM Nitish समेत राज्य के कई अधिकारियों के खिलाफ परिवाद दायर। Bihar के मुजफ्फरपुर में बीते महीने घटित हुई अंखफोड़वा कांड ने सूबे की नीतीश सरकार को फिर से मुश्किलों में डाल दिया है। इस मामले को लेकर मुजफ्फरपुर व्यवहार न्यायालय में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे समेत कई बड़े अधिकारियों पर परिवाद दायर करवाया गया है। ये परिवाद दायर करने वाले शख्स आचार्य चंद्रकिशोर पराशर ने पत्र में 22 लोगों को इस आंखफोड़वा कांड का जिम्मेदार ठहराया है। साथ ही कहा है कि सरकार ने पीड़ितों को अब तक मुआवजा नहीं दिया है। बताते चले कि मामले में सरकार के मुख्य सचिव, स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव, मुख्य निदेशक, तिरहुत आयुक्त, Muzaffarpur DM, civil surgeon, SDM Drishti, Srishti अस्पताल के संचालक, मुजफ्फरपुर आई हॉस्पिटल प्रबंधन समिति और ट्रस्ट के सभी पदाधिकारी के खिलाफ परिवाद दायर किया गया है। इसकी अगली सुनवाई 18 जनवरी को होगी।
बच्चों के बीच वैक्सीन लेने की मच रही है होड़। Corona की तीसरे लहर की शुरुआत के साथ ही अब 18 से कम उम्र वाले बच्चों को भी टीका दिया जा रहा है। हैरानी की बात यह है कि जिस तरह से बड़े लोग वैक्सीन लेने से खौफ खा रहे थे, वहीं बच्चों में किसी तरह का खौफ नहीं दिख रहा है और इसके विपरीत वैक्सीन लेने की होड़ मच, मची दिख रही है। Bihar में बीते दिन तीन January से बच्चों का टीकाकरण हो रहा है, जिसके बाद से ही पूरे राज्य में बच्चों के टीकाकरण में तेजी आई है। आंकड़ों की बात करें तो पहले दिन करीब पौने दो लाख बच्चों ने वैक्सीन लगवाई थी। वहीं छह January तक तीन दिनों में ही दस लाख सड़सठ हजार चार सौ पांच बच्चों ने Corona वायरस संक्रमण से बचाव का टीका ले लिया था। साथ ही अगर वर्तमान स्थिति की बात करें तो सात दिनों में बच्चों के टीकाकरण के आंकड़े के कारण कुल टीकाकरण सत्रह लाख के पार हो चुका है। दूसरी तरफ अठारह प्लस वालों के लिए भी वैक्सीनेशन जारी है। केंद्र सरकार की बेरुखी से Bihar के किसानों की बढ़ी मुश्किलें। Bihar में यूरिया की खपत के अनुसार आपूर्ति नहीं मिलना अब किसानों की मुसीबतों को बढ़ा रहा है। राज्य में January महीने में दो लाख बीस हजार टन यूरिया की जरूरत है, मगर निन्यानवे हजार सात सौ बहत्तर दशमलव चार तीन टन यूरिया ही उपलब्ध है। केंद्र सरकार ने Bihar सरकार को आपूर्ति देने का आश्वासन भी दिया, मगर अब भी Bihar का कोटा पूरा नहीं हुआ है। Bihar को चौहत्तर फीसदी की यूरिया प्राप्त हो सकी है। वहीं दूसरी तरफ राज्य के कई जिलों में किसानों ने यूरिया का स्टॉक भी कर रखा है, जिससे भी स्थिति बिगड़ी है। जानकारी के अनुसार मुजफ्फरपुर, दरभंगा और पश्चिमी चंपारण के किसानों को मांग का मात्र सैंतालीस फीसदी ही यूरिया मिल सका है, इसीलिए राज्य सरकार अब इसकी भरपाई में जुट गई है। वहीं दूसरी तरफ कृषि सचिव की समीक्षा रिपोर्ट के मुताबिक भोजपुर, बक्सर और रोहतास से अधिक यूरिया खपा है। राहुल द्रविड़ के जन्मदिन पर बीसीसीआई ने दी खास बधाई। टीम इंडिया के दीवार और मिस्टर भरोसेमंद कहे जाने वाले वर्तमान में भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ आज उनचास साल के हो गए हैं। राहुल को दुनिया भर से जन्मदिन पर शुभकामनाएं मिल रही है। इसी क्रम में बीसीसीआई ने भी उन्हें खास अंदाज में बधाई दी है। द्रविड़ के जन्मदिन पर बीसीसीआई ने उनके करियर की यात्रा और आंकड़ों को सामने रखते हुए बधाई दी। इसके साथ ही बीसीसीआई ने ट्विटर पर बधाई संदेश में लिखा है कि पूर्व भारतीय कप्तान और वर्तमान मुख्य कोच राहुल द्रविड़ को जन्मदिन की ढेर बधाई। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है राहुल कुमार, एस के भट्ट, नेहा कुमारी, खुशबू प्रवीण, शंकर मुखिया, संजय कुमार, अनुज शर्मा, प्रीति सिंह, मोहम्मद इत्तेफाक, जीवन कुमार, दिलीप प्रसाद। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आपने अब तक अपने घर के अठारह साल से नीचे उम्र वाले किसी बच्चे को वैक्सीन लगवाई है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।